इसे ऐसा कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं, 19 मई, विश्वास की गोशना, मैं गोशना करता हूँ कि मैं विशेश, असधारन और अलोकिक हूँ, मैं गोशना करता हूँ कि मेरी जीवन पर सुख का अभिशेक है, इश्वर सदा मेरे सामने है, उसने तेड़े मेरे स्ता को सीधा किया है, उसका जुआ आसान है और उसका बोज हलका है, मैं संगर्श नहीं करता, जो पहले मुश्किल हुआ करता था, वह अब मुश्किल नहीं है, मेरी जीवन पर इश्वर की कृपा और आशिरवाद ने बोज को हलका किया और दबाब को दूर किया, मैं अपने सा प्रकारी चिंता एक बार और हमेशा के लिए उसके समर्मित करता हूँ, क्योंकि यह मेरी देखबाल चौक सी और प्यार सी करता है, यह मेरी गोष्णा है, दिव्या स्वस्ती की स्विकारोकित, मेरी दिल से जीवन की मुद्दे बहते हैं, जिन्देगी मुझ से ही चलती है, क्योंकि मुझ में येशु की जीवन है इस चेतना के द्वारा मैं किसी भी प्रकार की बिमारी, संकर, चिंता या अफसात को अंदर आने से रोकता हूँ मैं हमेशा महीमा का जीवन जी रहा हूँ प्रभू किस्तुती हूँ मेरे पास वो होगा जो मैं कहूंगा येशु के नाम में मैं मजबूत हूँ मैं स्वस्थ हूँ मैं धन्य हूँ मैं शक्तिशाली हूँ मैं अभिशिक्त हूँ मैं स्वतंत्र हूँ मैं इश्वर का प्रिय हूँ मैं इश्वर और मानव जाती का क्रिपा पात्र हूँ मैं वहीं बोलता हूँ जो मैं देखना चाता हूँ, ना कि जो मैं देखता हूँ, मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अपने ईश्वर के घर में अच्छी जमिन पर लगाया गया हूँ, मैं अपने प्रभु के दर्बार में ताड की पेड़ी की तरह फलता फुलता हूँ, मैं हर म मौसम में प्रचूर मात्रा में फल उत्पन करता हूँ, मैं प्रभू में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ, और बुडापे में भी मैं ताजा और फलता फुलता रहूंगा, मेरा पत्ता मुर जाता नहीं है, और जो कुछ भी मैं करता हूँ, वो येशु के नाम से समर्वि मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक बहुतिक शरीर में रहता है मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है मेरा अंतर्मन सुनता है प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देती है और मेरा शरीर पालन करता है येश्यु के नाम म मैं अपने शरीर से बोलता हूँ इश्वर का अविनाशी जीवन मेरी जीवन में हमेशा स्पष्ट और व्यक्त होता है मैं अपने शरीर के हर विवरन के लिए जीवन बोलता हूँ मैं अपने मनोभाव से बात करता हूँ परिपुर्ण बनो मसिहा के मनोभाव की तरह और मैं त मैं अपने स्ताइयों और नसों से जीवन बोलता हूँ, मैं अपनी मास पेशियां और स्त्राही बंदन को ताकत बोलता हूँ, मैं अपनी दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ, मैं अपने फेफ़रों और उतकों से सामन्य वेंटिलेशन और परफ्यूशन अनुपात बनाये पड़िया जोड और काटेले सरेकित मजबूत और डिड़ है मेरे पूरी उपरी और नीचले अंक उत्कुष रूप से कार्य करते हैं मेरी आखे सपश्ट रूप से और पूरी तरह से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बेतरीन मेरी तवचा एक नवजा शीश्यू और इश् संदर्ता की तरह चिकनी और स्वस्थ है मेरे बालों के रूम कज गए है मैं अपने बालों को स्तिर रहने की आग्या देता हूं और जहां वृद्धी की आवश्यक्ता होती है मैं अपने रूम में विकास छोड़ता हूं मेरे दात मसुड़े जबड़ी की हड़िया और तंत कर रहे हैं मेरे पाचन तंत्र निगले गए सभी खाद पदार्तों को पचाने अफशोशित करने और आत्मसात करने में सक्षम है और चयापची अफशित उत्पाद नीमित रूप से उस्रजित होते हैं मैं खाने तकनीक मीडिया शितलता गपशप आलस अधिक नींद सुस्ती और बाद्यकारी खरीदारी में सभी प्रकार के व्यासनों शराप, निकोटिन, ड्रग्स, दीविय धातुपान, आत्यादिक भोग का क्यायत करता हूं और मसीहा की आग्याकारी में ले आता हूं जैसे येशु वैसे ही मैं हूँ इश्वर ने जो कुछ भी बनाया है वो मेर जीवन और चंगाई है इसलिए खात पदार तो दूल जानवरो आदी एलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है इश्वर ने मुझे इन सारे चीजों पर अधिकार दिया है मेरा प्रजनन तंत्र प्रयाप मात्र में और अच्छी गतिशिल्टा वाले शुक्रनाओं का उ हर अंग हर कोशिका पुर्णता में कार्या करता है जिसके लिए इश्वर ने इसे कार्या करने के लिए बनाया है और मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और व्रिकृति को येश्व के नाम पर मना करता हूँ आमेन मेरा संपुर्ण मानव शरी रचना विग्यान चया पता है कि मैं जानता हूं. पुत्र इश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता हैं, मैं जानता हूं. आमेन.